कि यह इमेज एक जैपिटी पॉर्बेमे लगवग साब्बाग सो करोड की भी है यह वाली इमेज लगबाग 500 करोड की भी की है यह वाली दस सेखिट की वीडियो 200 करोड की भी कि यह सब NTFT का मतलब होता है नौन फंजेबिल टॉकिंस non-fungible थोड़ा अजीब सा नाम है पहले इसको समझ लेते हैं तो non-fungible का मतलब होता है unique or not replaceable ऐसी चीज जो दुनिया में सिर्फ एक हो उसे हम non-fungible कहते हैं example ताज महल जो की दुनिया में सिर्फ एक है एक ही बनाया गया उसको हम non-fungible कह सकते हैं दूसरा example दू तो मोना लीसा की painting जो की Leonardo Da Vinci ने सिर्फ एक बनायी थी उसको भी हम non-fungible कह सकते हैं ऐसी चीज जो दुनिया में सिर्फ एक हो unique हो उसको हम non-fungible कहते हैं non-fungible अपने समझ दिया तो अब token के बारे में बात करें टॉकिन क्या है टॉकिन ऐसी चीजों की non-fungible चीजों की ownership देता है blockchain technology के थुरू कि आप इसके ओनर हो और यह ओनर प्रूफ ओनर शिप है टॉकिन यह एक blockchain technology की तुरू आपको एक address दे दिया जाएगा कि यह address आपकी ownership है तो हम टॉकिन को इस तरह समझ सकते हैं GTουμε सकते हैं एक कपड़े हो सकते हैं इमेज हो सकती है वीडियो हो सकती है 10 सेकिंड की वीडियो सकती मूवी का फ proceeded हो सकता है कि सबसे सबसे बड़ीजन तो इसका यह है कभी पहले mobile phones आया करते थे कि छोटा फं ल偉न ने है कि वह तो वोन है तो आदमी दिखाने के लिए शौफ करने के लिए इसको मुवाइल को खरीदता था और इंटरनेट जब पहली पहली बार आया था तो आज में इंटरनेट चलाता तो उसको उसमें थोड़ा मज़ा आता था तो इस तरह से एक न्यू टेक्निलोजी एक न्यू एरा है द रिएख सेल्पर अगर मैंने पांच सू की लिए और दूसरे दोसरेल बन्त को 700 बेज़ दी तो यहां पर ट्रेटिंग हो रही है तीसरा रीज़न क sih कि को तो इसको बहुत ज्यादा यूजर आ रहे हैं और एक्सप्लोर भी कर रहे हैं आप अपनी nft बना करके उसको कैसे सेल कर सकते हैं वह भी फ्री में दुनिया के सबसे बड़े nft प्लेटफॉर्म पर सो बहुत सिंपल है वीडियो को लास्त अगे सबसे पहले आपको अपना ब्र प्लेट की जोरत पड़ेगी मेटा मास्क में हमें वहां पर वालेट बनाना होगा वालेट बनाने के बाद जब जा करके हम nft को अपलोड कर सकते हैं तो अगर आप android यूजर है तो play store पर जा करके अब मेटा मास्क का एप डाउनलोड कर सकते हैं और आप आईफोन चलाते हो अप इस्टोर पर जा करके आप अपनी अपनी अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो सेंप प्रोसेसर जो यहां पर है वह वह फोन पर भी वही प्रोसेस होगा तो मैं यहां पर चालू करता हूं अब सर्च मेटा मास्क एक्स्टेंशन थोड़े जल्दी के लिए मैं यह लि देलगों आ गही है अब मैं यहां पर करता हूं एड्टू कृव ही हो अदि मैं यहां परही एड exhale एक्सीन्शन उसपर किलिक कर देता हूं है यह मैरी एक्सेंशन डाउनलोड हो रहे है चि डाउनलोड होने के बाद हीच चेकिंग हो रहे है ठोड़ा मेरापई दो है यह मैस में मृट Komma । यह मैं टो मुझा है यह यह आड़ी एक्सेंशन पर आ भी चुका है तो मैं यहाँ पर अपना एक गो करने ने अपना एक एक्सेंशन को on करता हो यहाँ पर सर्च कर दुगा मेटमाश्थ ठीक है मेटमाश चर्च करने भीरजन के बाद मेरा मेंटामास को अब खुल चुगा है ठीक है यह मेरा में इस खुल चुगा वैलकम टू मेंटामास क्लिका रहा है connecting to ethereum and decentralized web we are happy to see you अब मैं यहां पर अपना wallet बनाना है तो get start पर click करूँगा यह कर रहा है अल्रेडी है यह आपको नए बनाने तो मुझे create a wallet बनाना है ठीक है नए wallet बनाना है तो create a wallet पर click कर देता हूँ यहां पर i agree को बोल रहा अग्री ठीक है और यहां पर password माँग रहा तो आपको एट करेक्टर का password दे देना है यह हम नीव डाल देता हूँ यहां पर मैं confirm कर देता हूँ password को अब यहां पर एक कर दिया और यह create टीक है अब मैं create पर click कर देता हूँ आँ के या यह बाद यह बता रहा है secure your wallet और यहां के how do I save my secret phrase recovery phrase तो यहां पर आपको recovery phrase दी जाएंगी वह 12 क्रेक्टर की होंगी उसको आपको सम्भाल कर रखना होगा क्योंकि वहीड उस ही से आपका account ओपन होगा ठीक है तो यहां लोकर में आपको इसको रग देना है जगे-जगे रख देना एक जगे नहीं रखना है काफी जगे फ्रेज को इसको रख देना है क्योंकि अगर आपका वॉलिट रहता है तो फिर बाद में निकल नहीं सकता तो मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूं, नेक्स्ट करने के बाद में फ्रेज देखता हूं, फ्रेज को मैं इसको कोपी कर लेता हूं, सारी फ्रेज को कोपी और मैंने इसको नेक्स्ट कर दिया ठीक है नेक्स्ट करने के बाद जो मेरी फ्रेज मिली थी 12 क्रेक्टर की उसको मैं यहां पर सीरीज वाइज लगा देता हूं तो मेरा वालेट क्रियेट हो जाएगा एक है है यह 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 और यह यह मैरे लास्ट फ्रेज लग चुकी है मैं इसको next पर confirm पर किलिक कर देता हूं तो यह मेरा congratulation लिखा हुआ गया है और यहां पर आया है tips on starting safely save a wake up in multiple places बागी वो लिखा है कि phrase को समाल के रखना है और अलग-अलग जगा पर रखना है ठीक है तो मैं यहां पर all done पर किलिक कर देता हूं और लंपर किनने के बाद यह मेरा वालेट क्रियेट हो चुका है ठीक है अब मुझे इसकी ज़रुवत नहीं है अब मेरा वालेट क्रियेट हो चुका है अब मेरा वालेट क्रियेट हो चुका है कि यहां पर मेरा यह वालेट आ गया है एकाउंट वन किरेट अपाउंट कनेक्ट हार्डवेर वालेट इतना कुछ लिखा है इसमें यहां पर नीचे में देखता हूं ठीक है डिपॉस्ट डेथर और यह मेरा सेंट डू आ गया है और कि यह मेरा दिख्रशायब कर ने चाते हो वह कभी है क्या अब मां अब स्ञिक प्लेटफॉर्म पर ऐस थी करा में चोड़ा यहां पर सर्च करता हूं ऑप्ण सीज प्लेटफॉर्म ठीक है ओपन सी प्लेटफॉर्म यहां पर मैं क्लिक कर देता हूं सबसे बड़े सबसे पहले लिंक पर ही क्लिक करने के बाद यह मेरा ओपन सी की वेबसाइट ओपन हो चुगी और यहां पर मैं क्रिएट पर क्लिक करूंगा क्रिएट पर क्लिक करने के बाद यहां पर सबसे पहले होगा है questo पर फिर संब्स सब्सक्राइब में में टमास की साइन करने को कह रहा है तो मुझे इसको साइन करना होगा तो मैं साइन कर देता हूं इसको और यह मेरा क्रियेट न्यू अटा आइटम बोल रहा है ठीक है तो मैं अपने जो मैंने डेक्स्टॉप एक एनेफ्टी बना कर रखी तो उसको तो आपको नम डालना है वो नेम डाल देना मैं तो अपना नाम डालरा हूं आई सूफी अब दालने कबाद थोड़ा स्क्रिप्शन में मांग रहा है तो मैं इसमें क्या डालो मैं डाल देता हूं देख लेते हैं और थोड़ा स्क्रॉल करता हूं नीचे और क्या-क्या है देख लेते हैं और collection मांग रहा है तो collection में क्या है अभी तो पहली बाद में सोचेंगे collection का और यह एथिरियम करने यहां पर पॉलीगन करना अगर आप एथिरियम करोगे तो यहां पर फीस मांगा पॉलीगन पर आपको फीस नहीं मांगेगा और create पर क्लिक कर देना है ठीक है कि प्लीज वेट ऑके कि यू क्रियेटड आई सूफी वाओ यू जस्क्रियेटड आई सूफी ठीक या इसको मैं कलक कर देता हूं यह मेरी कलेक्शन मा गई है अब इसको मुझे सेल करना होगा तो मैं यहां पर देख लेता हूं नीचे मिन्टेड नल अड्रेसेज यू कि मैं यहां पर लिस्टिंग में अभी है नहीं है लिस्टिंग लिस्टेट करेंगे इसको तो यहां पर सेल पर क्लिक करना होगा करने के बाद यहां पर मैं अमाउंट डाल देता हूं जीरो पॉइंट जीरो वन एथिरम का ठीक है ज्यादर डाल रहा हूं कोई 30 की कीमत है नहीं और मैं कप्लीट लिस्टिंग पर क्लिक कर देता हूं क्लिक करने के बाद यहां पर अलोग करेंसी करना हो आपको क्लिक तो यहां पर मैं अलोग करेंशी पर क्लिक कर देता हूं श्マ क्लिक करने के बाद यहां पर साइन मांग रहा है और एक बार और कंफिर्मेशन मांग रहा है साइन और यह एक और बार साइन मांग रहा है कुछ जाद ही साइन नहीं मांग रहा है और फिर एक और बार साइन कर दिया जिए एक और बार मांग रहा है साइन पर क्लिक कर दिया है ऑکे और ये मेरी एने एफटी लिष्टेड हो चुकी है तो अब मेरी एने एफटी लिष्टेड हो चुकिए अभी कोई भी बन्दा आएगा इसको देखेगा वह बिड लगा सकता इस पर और मैं कट करके देख लेता हूँ यह मेरा लिस्टेड़ है कि हम प्राइज आरहा होगा है यां पर यहां पर आ रहा है है बिंटेड वाइब मी और यहां पर आ है कितना प्राइज जीरो पॉइंट जीरो वन एधिरम का ठीक है और सेल्स एंड से अटाइस फरवरी और जीरो पॉइंट जीरो वन है यह कलेक्शन मेरा यह है कलेक्शन आईडी और मैं इसको सर्च करके देखता हूं कि लिस्टेड हुई है या नहीं हुई है कोपी यहां पर डाल देता हूं पेस्ट करके और यह मेरी आइटम आ चुकी है ओपन सी प्लेटफॉर्म पर वह भी फ्री में कोई भी आकर के बंदब फ्रैवेट पर क्लिक कर देता हूं कोई भी आकर के अब इसको देख सकता और खरीच सकता अगर उसको पसंद आती है तो सो थेंक्स फो वाचिंग माइ वीडियो कर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब करना थैंक यू